इस वीडियो में दोस्तों हम देखेंगे कुछ ऐसे फूलों वाले पौधे जो आप अभी लगा सकते हैं। बारिश के मौसम में इन सभी पौधों की ग्रोथ बहुत बढ़िया होती है। यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले हमारे पास जो प्लांट है इसका नाम है टेक्सास सेज और ये मुझे बहुत बढ़िया लगता है पौधा। मैंने हफ्ते पहले ही ये पौधा नर्सरी से लिया था। इसमें पर्पल कलर के छोटे छोटे फूल आते हैं, पर मुझे उससे ज़्यादा इसके पत्ते हैं जो सिल्वर कलर के हैं तो सबसे ज़्यादा बढ़िया वही लगते हैं, इसीलिए मैंने इस पौधे को अपने गार्डन में ऐड किया है। और फिलहाल के लिए मैंने इसको दस इंच के गमले में लगाया है जिसमें इसकी ग्रोथ बहुत बढ़िया से हो रही है। जब ये थोड़ा सा पौधा बड़ा हो जाएगा हम इस पौधे को बड़ा गमला दे देंगे। पूरी धूप में रखने वाला ये पौधा है। जब भी बारिश आए इसकी थोड़ी बहुत आप प्रूनिंग कर सकते हैं, जिसके साथ ये पौधा है पूरी तरह से बुशी हो जाएगा। ये दोस्तों देख सकते हो इस पौधे में छोटे छोटे फूल आते हैं और इसका नाम है कॉफिया। वैसे इसको कॉफिया बोला जाता है, इसकी प्रोनाउंसिएशन वगैरह आप बता दीजिएगा। और ये दोस्तों हमारे पास जो प्लांट है इसमें आप देख सकते हो बहुत बढ़िया ग्रोथ हो रखी है। ये मुझे केवल सौ रुपये का पौधा मिला था। इसको भी मैंने दस इंची गमले में लगाया है। ऐसे आपको नकली पौधे भी देखने को मिलेंगे, जैसे काफ़ी सारे शॉप्स में मिलते हैं। तो ये सेम वही प्लांट है जो रियल प्लांट है और इसमें फूल छोटे छोटे बहुत इकट्ठे बहुत ज़्यादा क्वान्टिटी में आते हैं। इसको भी पूरी धूप में रखा जाता है और अगर आपके पौधे के पत्ते पीले हो रहे हैं तो पानी पर आपको पहले देखना चाहिए, जिसके साथ ये पौधा सही हो जाएगा। और इसके साथ ही दोस्तों ये हमारे पास है अगला पौधा, इसका नाम है टेकोमा। टेकोमा में भी बहुत सुंदर छोटे छोटे फूल आते हैं। इसमें मेरे पास ये दो वैरायटीज़ हैं, ये अलग है। एक वैरायटी आगे मैं वीडियो में दिखाऊंगा। एक ऑरेंज कलर है इसमें और एक येलो कलर है। दोनों मैंने दस इंची के गमले में लगाए हुए हैं और इनकी ग्रोथ भी बहुत अच्छे से हो रही है। जो टेकोमा का पौधा है इसके फूलों का समय अभी है। इस बार ज़्यादा गर्मी होने की वजह से पहले ये फूल नहीं निकाल पाया है, पर अभी जैसे बारिश हुई है तो इसमें आप देख सकते हो फ्लावरिंग साथ के साथ शुरू हो गई है। तो इसीलिए दोस्तों अगर आपके पौधों में फूल नहीं आए हैं तो चिंता मत करिए, जैसे अभी बारिश होती जाएगी तब आपके पौधे पर आपको फ्लावरिंग नज़र आएगी और इसमें बहुत अच्छे जो फूल आते हैं तो इसके फूलों को आप जैसे पूजा स्थानों में भी यूज़ किया जाता है। और ये दोस्तों हमारे पास है इफोर्बिया मिली। ये मेरा one of the best hardy plant है और मेरा फेवरेट प्लांट बन चुका है, क्योंकि ये दोस्तों जो पौधा है चाहे सर्दी हो गर्मी हो दोनों सीज़न में बहुत अच्छा ग्रो करता है और इसके ऊपर फूल कोई ना कोई इस पर जो फ्लावरिंग है होती रहती है। जैसे यहाँ पे देखें अभी न्यू फ्लावरिंग हो रही है और साथ में जो ग्रीन कलर के फूल हैं ये धीरे धीरे से रेड होना शुरू हो जाएंगे। इसको मैंने टेन इंचज़ के पॉट में लगा रखा है और इसमें ग्रोथ का आप देख सकते हो। मैंने अभी रिपोर्टिंग करी थी बारिश के मौसम में और इसीलिए इसकी ग्रोथ है इतनी ज़्यादा अच्छे से हो रही है। और इसको भी पूरी धूप में रखा जाता है। पानी का खास ध्यान रखिएगा क्योंकि ये एक तरह का कैक्टस टाइप ही प्लांट है, इसमें पानी पहले से ही होता है, तो ज़्यादा पानी डालेंगे तो ये पौधा थोड़ा सा ख़राब हो सकता है। ये दोस्तों हमारे पास है वेरीगेटेड जैस्मिन। इसके पत्तों में वेरीगेशन रहती है जैसे आप देख सकते हो और हल्का सा ग्रीन कलर है, जो ग्रीन डा, डार्क ग्रीन कलर इसमें नहीं रहता है और साथ में वाइट कलर की वेरीगेशन है। इसमें भी छोटे छोटे वाइट कलर के फूल खिलते हैं, पर वही है उससे ज़्यादा मुझे इसकी वेरीगेशन अच्छी लगती है, इसीलिए इस पौधे को मैंने ऐड किया है अपने गार्डन में।
इसको भी मैंने पूरी धूप में रखा हुआ है। जो भी आपको मैं परमानेंट पौधे दिखा रहा हूँ ये सभी मेरे ऐसी जगह पे पड़े हैं जहाँ पे इनको आठ से सात घंटे की धूप आराम से आती है और पानी इनको रोज़ मिलता है। और इस दोस्तों पौधे को कोई फर्टिलाइज़र की भी कोई ख़ास ज़रूरत नहीं रहती है। और ऐसे ही दोस्तों एक और जैस्मिन की वैरायटी है जिसको हम ड्वार्फ चांदनी या फिर छोटे पत्तों वाला जो पौधा रहता है इसका, इसमें छोटे छोटे फूल आते हैं। इसमें भी आप देखें ये खुद ही बॉल शेप टाइप ले लेता है। इसकी जो ग्रोथ है वो बहुत बढ़िया होती है और डार्क ग्रीन कलर के पत्ते हैं। जैसे मैंने पहले आपको पौधा दिखाया था उसके लाइट ग्रीन कलर के पत्ते थे। और इसको दोस्तों आप प्रून भी कर सकते हो और कटिंग से बहुत आराम से चल जाता है। कोई ख़ास बड़े गमले की ज़रूरत नहीं है, अगर आप छोटे गमले में भी रखना चाहते हो इसको रख सकते हैं। और थोड़ी बहुत खाद वगैरह दे दीजिए या दो तीन साल बाद रूट प्रूनिंग करके इसको वही गमले में आप लगा सकते हैं। इनका बोनसाई वगैरह भी आप क्रिएट कर सकते हैं, पर मैंने वैसे क्रिएट किया नहीं कभी। ये दोस्तों हमारे पास है अगला पौधा, इसका नाम है पिंक टेकोमा। और जो मैंने टेकोमा पहले आपको दिखाए हैं वो येलो कलर और ऑरेंज के हैं, ये पिंक कलर है। एक्चुअली इसका मुझे प्रॉपर नेम नहीं पता है, अगर आपको लगता है कि यही नेम है तो आप मुझे बता देना, क्योंकि मुझे अभी तक जो कमेंट्स में पता चला है पिंक टकोमा ही इसको बोला जाता है। और इसमें दोस्तों फ्लावरिंग है अभी नहीं आई है, पर थोड़ा सा मुझे ये पौधा कॉस्टली मिला है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा डिमांड में रहता है। इसको मैंने पूरी धूप में रखा हुआ है। जैसे आप देख सकते हो जो ओवरग्रोन हो रखी है ब्रांचेज, इसकी मैं एयर लेयरिंग करूँगा और एयर लेयरिंग के थ्रू हम इसके बहुत सारे पौधे बना सकते हैं। और खाद के रूप में गोबर खाद इसको बहुत बढ़िया लगती है, महीने में एक बार डाल सकते हैं। ये हमारे पास है प्लूमेरिया या चंपा भी बोला जाता है। इसमें भी आपने देखे होंगे बहुत सुंदर फूल आते हैं। एक्चुअली मेरे पास अभी ये जो फूल हैं नहीं दे रहे हैं क्योंकि इस बार नॉर्थ में बहुत ज़्यादा गर्मी हुई है। सभी पौधों की जो फ्लावरिंग है डिले है, जो भी हमारे Permanent Flowering Plants रहते हैं, पर इसमें बहुत सुंदर फूल आते हैं। चंपा की मुझे एक बात बढ़िया लगती है पौधे की, एक बार इसके ऊपर फूल आ जाते हैं दो ढाई महीने आपके पौधे पर फूल कहीं नहीं जाएंगे और रेगुलर इसके ऊपर ब्लूमिंग होती रहती है और क्लस्टर में ब्लूमिंग करते हैं, गुच्छों में इसके फूल आते हैं। तो ये पौधा भी आप लगा सकते हैं। इसमें बहुत सुंदर जो आप फूल भी देखेंगे और साथ में इसके पत्तों का साइज़ है वो बहुत बढ़िया है। अगर आप गार्डन को एक जंगल लुक देना चाहते हैं तो उनमें भी ये पौधे हेल्प कर सकते हैं। ये रेड कलर का चंपा है जो मैंने रिसेंटली ही अपने गार्डन में ऐड किया है। इसको मैंने फोर्टीन इंचज़ के पॉट में लगाया हुआ है। आगे आगे इसकी ग्रोथ होगी, अपडेट आपको मैं देता जाऊँगा। ये दोस्तों हमारे पास है एक्जोरा का पौधा और ये ड्वार्फ एक्जोरा लग रहा है। ये मैं फ़िलहाल परसों ही लेकर आया था। मेरे पास दो पौधे सेम कलर के हैं अभी, मुझे अभी याद आया था कि ये सेम ही कलर है। और ये दोस्तों एट्टी रुपीज़ का मुझे एक प्लांट मिला है, फिर भी मैं इसको अलग अलग गमले में लगाऊंगा। एक्जोरा के पौधे भी दोस्तों फूल हैं इकट्ठे आते हैं, जैसे अभी इसके ऊपर आपको फूल खिले हुए देखने को मिल रहे हैं। एक्चुअली ये कलकत्ता से पौधे आए हैं इसीलिए इसके ऊपर फूल हैं, पर मेरे पास जो पुराने पौधे उनके ऊपर अभी एक भी फूल नहीं आया है। धीरे धीरे से जब यहाँ पे अभी बारिश होती जाएगी तो इसके फूल आते जाएंगे। तो दोस्तों ये पौधा भी आप अभी लगा सकते हैं। एट्टी रुपीज़ का मुझे प्लांट नर्सरी से मिला है। ये दोस्तों हमारे पास है बोगनविलिया का पौधा। बोगनविलिया की बेल रहती है और इसमें बहुत सारे डिफरेंट डिफरेंट कलर्स पाए जाते हैं। जैसे आप ये देख सकते हो, ये पिंक कलर की जो वैरायटी है सबसे नॉर्मल वैरायटी जो आपको नर्सरी से केवल चालीस से पचास रुपए की मिल जाएगी।
और इसका भी दोस्तों आप न्यू प्लांट बना सकते हैं थ्रू एयर लेयरिंग। मैं एयर लेयरिंग इनकी जल्दी ही करूंगा और आपके साथ वीडियो भी शेयर करूंगा कि कैसे आप न्यू न्यू प्लांट्स बना सकते हैं। जैसे छोटे छोटे पौधों को कटिंग के द्वारा अगर हम ग्रो करते हैं, थोड़ा सा टाइम लगता है, काफ़ी बार इतना सक्सेस नहीं मिलता है, चांस सक्सेस के बहुत कम रहते हैं, तो इसीलिए आप एयर लेयरिंग कर सकते हैं। और ये दोस्तों हमारे पास है अगला पौधा, इसका नाम है जेट्रोफा। जेट्रोफा में आप अगर देखेंगे बहुत छोटे छोटे फूल आते हैं। इसमें जो फूल हैं वो बहुत रेगुलर खिलते हैं, जैसे आप कह लीजिए महीने में इसके फूल आए रहते हैं और एक हफ्ता या दस दिन तक खिले रहते हैं। पर ये जो प्लांट है, अगर आप चाहते हैं कि इसको कम पानी देना है या फिर आपके पास टाइम नहीं है तो ज़मीन में लगाना है, तो ये जेट्रोफा का पौधा सबसे बेस्ट है। बहुत कम पानी के साथ ये चलता है और गमले में लगा सकते हैं, पर इसकी ग्रोथ बहुत लिमिटेड रहती है गमले में, जैसे आप देख सकते हो, पर फिर भी आप लगा के देख सकते हो। और केवल आपको चालीस से पचास रुपए का नर्सरी से मिल जाएगा। तो ये दोस्तों सभी पौधे हैं जो मैंने आपको इस वीडियो में दिखाए हैं, और ये पौधे कैसे लगे कमेंट सेक्शन में बताइएगा ज़रूर। इसके अलावा भी बहुत सारे पौधे मेरे गार्डन में पड़े हैं जिसकी मैं टाइम टाइम पे वीडियो बनाता जाऊंगा, क्योंकि कुछ पौधों की केयर अलग होती है, रखने का जगह अलग होती है, तो वैसे ही ग्रुपिंग में हम बनाएंगे। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और वीडियो को भी शेयर एंड लाइक कीजिएगा, कमेंट सेक्शन में बताइएगा भी ज़रूर।